खेत में बैठे हुए हैं वो भी धान की खेत में और जमीन आवाज आ रहा हूँ तु वेलकम बैक टु माई न्यू ब्लॉग और मैं हूँ आपका प्यारा भाई चुनिलाल जादव और दोस्तों आज हम जा रहे हैं अपने खेत पे ममी बोली कि तुम बैठे बैठे दिन भर व आपका पामी से तो चलो चलते हैं जा रहे हैं कुछ दूर आ गया हूं मैनलब क्यार सौ मेटर तो आई करो में घर से अफिडर में आहरा पोखरा जो बोलते हैं देखिए रास्ता है और इतर कुछ लोग काम कर रहे होंगे खेत में उसके बगल में और बताईए आपका क्या स तो आगे हैं खेट के पास में एक मिनट लगेगा तो दोस्तों मैं आगे हूं अपने खेट पे तो आज अपने खेट पे लाइब दिखांगा आपको देखिए यह मेरे बड़े भाई साथ हैं और क्या बूले और यह देखिए मेरा खेट है यह वाला फोड़ा सा पानी है अब पूरा खेट में कुछ भी नहीं है और अंदर तो लगता है कुछ भी नहीं है यह देखो कुछ दूआए नहीं है मेरे पेट तो यहां पर सुखा-सुखा लगए बिल्कुल यह देखिए कुछ भी नहीं है का सकते हो यार ढार्दन की खेट कैसे अध्यान आनी नहीं है यह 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 कितना ही पानी डालो खोल भी परक नहीं बनने वाला अम बार्ग कित्कू कितना और दूसरा खेत पर जाकर देखते हैं तो दोस्तों हम अपने खेत में बैठे वे यह वह भी धान की खेत और जमीन आवाज आ रहा होगा यह देखे तो पानी नहीं है बिल्कुल सफे से दुक्हा bought it was जो नहीं प्लव या थ science का हालत जब ये रहेगा तो फिर अब क्या करेगा और किसान के ब arrogant क्रेंग हमक्या करें ओध और हमारा भीहार सरकार ऐसा है बस पानी कहां मस्त है नहर खुदवा दिया यह कर बाद लो प्रबादिया कुछ भी नहीं हुआ पानी नहीं है खेट में इस जगां ठेट यहां पानी का कि तोना हम पूंजी लगाएंगे उतना तो मुझे लगता है प्राप्त भी नियुका को मेरा को फल ठीक है अदुछ है यही है तो इस वीडियो इतना ही कि ब्लोग में वीडियो को लाइक किजी शियर किजी और सब्सक्राइब कि गंठा द्वाई ठीके तो चुनी लाजाला कुछी याद करे मिलता हम गले विडियो काता बायवाद जैके आगा